हेलो विर्वान वेलकम बैक टो मैं चैनल दीशो डिजाइन तो आप लोग इस तरह की फोटो एडिटिंग करना चाहते हो बहुत एजी डिटिंग वीडियो आप बस लाज तक देख लो कि बहुत इजी तरीके से मैंने बताया है कि इस तरह की फोटो आप लोग कैसे कर सकते हो बिल्कुल असान तरीके में तो जो सबसे पहरे आपको बैंगरांड इरेश करना इस फोटो जो भी आपका फोटो मीडिया पर आपको रेगुलर अपडेट रहना तो आप मुझे सोचल मीडिया पर भी फालो कर सकते हो लिंक मैंने अपने इंस्टा का डिस्क्रिप्शन में एड कर दिया एंड यह रहा मेरा ओरिजिनल फोटो बहुत सिंपल है एंड मैंने इसका बैक्ग्राउंड इरेज कर ल दोस्तों जैसी कि आप देख सकते हो मेरा जो बैक्ग्राउंड है उसको मैंने सेयर कर लिया है पीकार्ट में सेयर करने के बाद गया जो सबसे पहले आपका सबसे पहले आपको एड करना है जो आपने अपने फोटो का बैक्ग्राउंड इरेज किया है उसको सबसे पहले अपने description में डाल दिया है वहां से आपको जरूर जाके देख लिजेगा करके कुछ इस तरीके से यहां पर देख सकते हो मैंने कर लिए गाइज इसको कुछ इस तरीके से एड्जेस्ट करने के बाद लीए आड़ फोटो पे एंड नाइस लास्ट इस्ट जो होगा आपको ये फिस वाली प्यंजी एड़कर दोगे तो इस टेप कम्प्लीट होने के पाद आपको आना है draw वाले tool वाले में और draw वाले option पर आके यहाँ पर जो three dots दिख रहे हैं जहाँ से आपको अपने photo को save कर लेना gallery में तो guys यह photo आपका gallery में save हो जागा है और उसके बाद जो मेरा step होगा उसके बाद हम इसको share करेंगे light room में effecting के लिए तो guys चली हम share कर लेते हैं इस photo को light room में effecting के लिए दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हो मेरा जो photo है वो आ चुका है light room में light room में आने के बाद guys जो सबसे पहले आपका step होगा सबसे पहले आपको क्या करना है इस exposure वाले icon पे click करना है and guys जो आता है आपका highlight उसको आपको करना है minus 25 पर आप इसको 2019 पर एन घाइसस उसके बाद जो shadow है आप इसको कऱो minus 10 पर इन घाइस को कर लो white को जो है уд Understand छो है इसको आप लो ट्ूल पर and the angel black है इसको आपका लो 69 फे उसके बाद का आपको साय आना है 270 step में second step में क्या करना है guys जो आपको vibrance दिख रहा है उसको आप minus 6 पे कर लो and guys जो इसका saturation दिख रहा है आप इसको कर लो 13 sorry guys 30 30 या 29 पे आप लोग कर लो okay guys फिलार मैंने इसको 29 पे कर लिया है उसके बाद guys जो आपका step होगा सबसे पहले आपको mix वाले आइकन पे क्लिक करना है and guys जो इसका पहला tone दिख रहा है इसका situation है इसको आपको करना है minus 12 पे and guys जो इसका luminance दिख रहा है इसको करना है 20 sorry guys 13 पे and guys उसके बाद आपको आना है second step में second वाले tone में आपको क्या करना है situation को करना है माइनस-14 and गयुगई जु इसका luminus दिख रहा है इसको आपको करना है 34 पre okay गयूँ, therd step, sorry guys third tone जो है इसका सिच्छूेसन आङम करेंगे – 100 पे उसके बाद vibes, जो आपका green वाला दिख रहा है, इसका भी situation हम करेंगे – 100 पे उसके बाद गयूँ, जो फोर्थ वाला जो आपको 5th वाला sky blue दिख रहा है उसका भी situation आपको करना है minus 100 पे एंड इसका जो hue है उसको आपको minus 18 plus करना है तो sorry guys मैंने इसको कर लिया 18 3 एंड गाइज जो blue color दिख रहा है blue color का भी आपको situation करना है minus 100 पे एंड इसका जो luminous है इसको हलका सा आप लोग माइनस कर दोगे 12 पे एंड उसके बाद guys जो आपको ये इसका sorry guys ये second last वाला जो tone दिख रहा है बैग निकलर का इसका भी situation आपको minus 100 करना है एंड इसको हलका सा इंक्रिश कर देना है luminous एंड guys सबसे last वाला जो आपको tone दिख रहा है इसका भी situation आपको हलका सा minus करना है 50 के आश पास कर लो एंड इसका जो luminous है इसको आप increase करके 60 कर दो ओके guys ये step complete हो जाने के बाद आपको आना है third step पे guys third step पे आने के बाद guys जो आपका step होगा सबसे पहरे clarity में आप इसको हलका सा minus कर दोगे minus 8 पे कर लोगे 10 जो है guys इसको आप plus 10 पे कर लोगे एंड जो minute है आप इसको minus 18 या minus 20 पे आप लोग कर सकते हो फिलार मैंने इसको कर लिया है minus 18 okay guys उसके बाद guys आपका last step आता है इस step में आपको क्या करना है guys जो इसका sharping है उसको increase कर देना है 34 या 35 पे आप लोग कर लेना आप अपने photo के recording इसको adjust कर लेना एंड गाइस उसके बाद हम masking को हलका सा increase कर देंगे इसको आप लोग हलका सा increase कर दोगे 24 पे कर लोगे जो इसका color नवाज reduction है इसको आप लोग हलका सा increase करके 24 या 25 पे कर लोगे तो guys finally आप लोग देख सकते हो photo कितनी अच्छी तरीके से effecting apply हो चुकी है हमारे photo पे and कितना best photo लग रहा है तो guys आपका एक step बसता है जो इसमें main है वो है hair वाली अगर आपने hair को अच्छे तरीके से raise किया है तो guys बिल्कुल भी hair को touch करने की जोट नहीं है otherwise अगर आपने थोड़ा सा कोई step गलती से छोड़ दिया है hair के लिए तो आपको क्या करना है autodesk use करना है तो guys वो इस step मैं छोड़ देता हूँ hair कैसे set करेंगे and face कैसे smooth करेंगे उस video का link मैंने अपने description में डाल दिया है तो वहाँ से आप लोग जाके वो वीडियो जरूर देख लिजे और बहुत अच्छी वीडियो है यार I hope कि आप लोगो वीडियो पसंद आगी and बहुत इजी तरीके से आप लोग कर सकते हो तो जैसे कि आप लोग ने thumbnail देखा तो उस तरह का मेरा final photo edit हो चुका है and हाई ओप की आइस आप लोग भी इस तरह की photo editing करने के लिए try जरूर करोगे तो गाइस फिर मिलेंगे next वीडियो में गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक से कमेंट जरूर क्या देना फिर मिलेंगे next वीडियो में इससे अच्छी editing के साथ तब तक के लिए दोस्तों बाई बाई टिक क्यार